जब आप कभी सिस्टमेटिक रिव्यू या फिर meta-Analysis करते हैं तो आप बहुत सारे आर्टिकल के टाइटल या फिर एब्स्ट्रैक्ट को गो थ्रू करते हैं और आप उनमें से रेलिवेंट और इररेलेवेंट आर्टिकल सॉर्ट आउट करते हैं। जो इररेलेवेंट आर्टिकल होते हैं वो आपका बहुत ज़्यादा टाइम जो है ज़ाया करते हैं। तो हम जो है आपका ये टाइम आज की इस वीडियो में सेव करने की कोशिश करेंगे थ्रू आ ए आई टूल, जिसको यूज़ करते हुए आप जो है अपने इररेलेवेंट सॉर्ट आउट कर सकते हैं वेरी एफिशिएंटली। तो उस टूल का नाम है ए एस रिव्यू। आपने इसको डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इसका जो डाउनलोड प्रोसेस इंस्टॉल करने का वो आम सॉफ्टवेयर की तरह नहीं है। इसके लिए आपको जो है थोड़े से स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। फॉर विंडो आपको जो है Python इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके लिए आपको जो है एक सॉफ्टवेयर एनाकोंडा वो इंस्टॉल करके उसके अंदर जो है Python 3.8 से ऊपर नहीं आपका Python इंस्टॉल करना, आपने उससे 3.8 या फिर 3.8 से नीचे वाला Python जो है वो इंस्टॉल करना है। और उसके बाद आपने pip install as review की कमांड से अपने कमांड प्रॉम्प्ट में तो इसको इंस्टॉल कर लेना है। और फिर इसको स्टार्ट करने के लिए आप उसी कमांड प्रॉम्प्ट में ए एस रिव्यू लैब लिखेंगे तो ये आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो चलें चलते हैं, हम इसको इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहला जो काम है आप लोगों ने करना है वो एनाकोंडा नेविगेटर, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद जब इसको आप ओपन करेंगे तो आपको ऐसी विंडो नज़र आएगी। और इसके बाद आपने एनवायरनमेंट पे क्लिक करना है। एनवायरनमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जो है क्रिएट न्यू एनवायरनमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है आप Python का जो है पैकेज सेलेक्ट करेंगे। इसके पहले आप कोई भी इसको नाम दे दें, maybe E S A S review. और उसके बाद यहाँ से आपने जो है Python 3.8 जो है या उससे लेस कोई भी आपने सेलेक्ट कर लेना है और इसको क्रिएट पे क्लिक करना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आपके पास जो है एक एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपने होम पे जाना है और ये कमांड प्रॉम्प्ट पे क्लिक करना है तो आपके पास जो है ये ऐसे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगी। फिर उसके बाद जो है आपने कोंडा एक्टिवेट वो जो आपने एनवायरनमेंट क्रिएट किया होगा उसका नाम लिखना है तो वो आपके पास एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आपने लिखना है पिप इंस्टॉल ए एस रिव्यू। ये मैंने कुछ कमांड और लिखी है, ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने जो है पिप इंस्टॉल ए एस रिव्यू पे आ, लिख के एंटर कर देना है और उसके बाद ये आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आपने यहाँ पे ए एस रिव्यू लैब ये आपने लिखना है और उसके बाद इंटर करना है। और उसके बाद जो है आपका ए एस रिव्यू वो आपके ब्राउज़र में ये ऐसे स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ से फिर आपने जो है क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने जो है इसी को सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पे आपने जो है इसका टाइटल देना है। मैं इसको लेड लिख देता हूँ और यहाँ पे आपने नाम लिखना है, मैं अपना नाम लिख देता हूँ और जो आपने डिस्क्रिप्शन देनी है इस प्रोजेक्ट के हवाले से वो आप दे सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये आपसे डेटा सेट मांगेगा। आपने जो है रिज फाइल जो आपने डिफरेंट डेटाबेसेस से डाउनलोड की होगी वो आपने यहाँ पे अपलोड करनी है। तो आप रिज, text, C S V, tab, T S V, X L X कोई भी फॉर्मेट में यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है यहाँ से मैं ये लेड वाली जो है स्कोपस से स्कोपस डेटाबेसिस स्कोपस डेटाबेस से मैंने ये डाउनलोड की हुई है, तो मैं इसको यहाँ पे ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद सेव पे क्लिक करूँगा। सेव पे क्लिक करने के बाद जो मेरा नेक्स्ट स्टेप होगा वो है, इसको मैंने बताना है कि मेरे जो इस डेटाबेसिस में जो है कौन से एक दो आर्टिकल का आपने बताना है कि कौन से रेलेवेंट है और कौन से इररेलेवेंट है। अगर आप पाँच बता देंगे तो वो मोर एक्यूरेट हो जाएगा, दस बता देंगे तो मोर एक्यूरेट हो जाएगा। तो आपने जो है थोड़े बहुत जो है आर्टिकल टाइटल की बेस पे आपने इसको बता देना है कि कौन से मेरे रेलिवेंट आर्टिकल है, कौन से मेरे इररेलेवेंट आर्टिकल है। फिर वो उसको उस लिहाज से स्टैक करता जाएगा। स्टैक मतलब कि आपके जो पूरे डेटाबेस में जो है रेलिवेंट है उसको वो ऊपर ले आएगा और उसके बाद जो इररेलेवेंट है उसको वो स्टैक करते हुए नीचे ले जाएगा। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से मैं ऐड पे क्लिक करूँगा और इस पे क्लिक करूँगा और ये आपको दिखाना शुरू हो जाएगा कि आपके जो है कौन से रेलिवेंट और इररेलेवेंट आर्टिकल हैं। तो मैं यहाँ पे जो है मोस्टली दस सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं येस और नो पे क्लिक करूँगा। येस का मतलब है रेलिवेंट और नो का मतलब है इररेलेवेंट। तो जो है मैं पहले का नाम पढ़ता हूँ और उसमें देखता हूँ कि इसमें लेड पे काम किया हुआ है कि नहीं किया हुआ, और इसमें मुझे कुछ ऐसा नहीं मिला तो मैं इसको कर देता हूँ नो, यानी कि इररेलेवेंट। दूसरा जो है मैं इसको येस कर देता हूँ रेलिवेंट, और इसको भी मैं जो है रेलिवेंट पे क्लिक करता हूँ और इसको जो है मैं इररेलेवेंट कह देता हूँ और इसको जो है मैं रेलिवेंट कह देता हूँ, इसको भी रेलिवेंट, इसको जो है इसको इसको मैं कह देता हूँ इररेलेवेंट। तो आपने ऐसे जो है नंबर ऑफ जो है सेलेक्ट कर लेने हैं। इसको भी मैं कह देता हूँ इररेलेवेंट, और ये इररेलेवेंट था। आपने अगर गलती सेलेक्ट हो जाए तो आपने यहाँ पे इसको अनसेलेक्ट करके अनसेलेक्ट करेंगे तो ये इररेलेवेंट में चल जाएगा। उसके बाद आपने करना है क्लोज पे क्लिक।
और ये आपका जो है ये वाला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब आप नेक्स्ट में जाएंगे मॉडल। आपने यहाँ पे मॉडल जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो सिलेक्ट है वही रहने देना है और आप अपनी मर्ज़ी से भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस मॉडल की बेस पे इसको सॉर्ट आउट करना चाहते हैं। मैं इसको निवाइस बेस ही रहने दूंगा और आप अगर बाकी पैरामीटर के बारे में आपको अंदाज़ा है कि ये कैसे काम करते हैं तो फिर आपने चेंज करने हैं, नहीं तो इसको आपने ऐसे ही रहने देना, ये आपके बेस्ट पैरामीटर हैं। और इसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। वार्म अप कर रहा है, थक गया था तो ले जी। अब वो कहता है कि एआई रेडी है टू असिस्ट यू, अब आप स्टार्ट रिव्यू कर सकते हैं। तो अब आप जो है रिव्यू करते जाएंगे अपने आर्टिकल, जो आपने रेलिवेंट आर्टिकल वो शुरू शुरू में दिए होंगे एआई को, उसको ट्रेन किया होगा उस पर, उसने जो है सारे डेटाबेस में से जो है उसके रेलिवेंट जो आर्टिकल हैं वो निकाल के ऊपर स्टैक कर देने हैं। यानी कि डेटाबेस की एक लिस्ट बनी होगी और लिस्ट में जो है सबसे ऊपर जो है रेलिवेंट आ जाएंगे, वो एआई जो है गो थ्रू करेगा ऑल, और सबसे ऊपर जो है रेलिवेंट आ जाएंगे और सबसे नीचे जो है इरेलीवेंट आ जाएंगे। अब आपने जो है यहाँ से आ, अपने जो है आर्टिकल उनको पढ़ते जाना है और रेलिवेंट और इरेलीवेंट पे आपने क्लिक करते जाना है। तो मैं इसको पढ़ता हूँ, रेलिवेंट है, ये भी रेलिवेंट है, ये भी रेलिवेंट है, ये भी रेलिवेंट, ये भी रेलिवेंट। यानी कि मैं टाइटल की बेस पे देख रहा हूँ कि इसमें जो पब वो पी बी आ रहा है वो लेड है, तो मैं उसकी बेस पे जो है इसको रेलिवेंट और इरेलीवेंट जो है आपने जो है ये एब्स्ट्रैक्ट पढ़ना है उसकी बेस पे। जब आप पढ़ते जाएंगे आ, आपको जो है वो इरेलीवेंट आर्टिकल आना शुरू हो जाएंगे। यानी कि अगर आप देख रहे हैं कि एक ही रो में जो है पाँच छः इरेलीवेंट आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि उसके बाद जो है सारे ही इरेलीवेंट आर्टिकल आपको आएंगे। आप जो है वहाँ से इसको स्किप कर देंगे, यानी कि इसको जो है आपने एक्सपोर्ट कर देना उसके बाद। तो इसको एक्सपोर्ट करने के लिए मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करूँगा। यहाँ से आपने फाइल फॉर्मेट जो है सिलेक्ट कर लेना है। नहीं, पहले आपने डेटा सेट सेलेक्ट करना है कि आप जो है इसके सारे जो इस एआई ने अप्लाई किए होंगे, प्रोजेक्ट का नाम और कौन-कौन से उसने मॉडल अप्लाई किए हैं, ये वाली इंफॉर्मेशन भी आप जो है एक्सपोर्ट में लाना चाहते हैं या फिर रेलिवेंट और इरेलीवेंट लेबल की बेस पे आप इसको करना चाहते हैं। मैं रेलिवेंट और इरेलीवेंट जो है लेबल्स की बेस पे इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और फॉर्मेट में जो है मैं रिज फॉर्मेट को सिलेक्ट करता हूँ और इसको एक्सपोर्ट कर देता हूँ। एक्सपोर्ट करने के बाद ये मेरे पास डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे। तो मैं इसको जो है अपने डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ रिव्यू लेड के नाम से।
और डेस्कटॉप पे जाके मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये मेरे एंड नोट में इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये मेरे इम्पोर्टेंट रेफरेंसेस में आ गए हैं 399 रेफरेंस। और मैं यहाँ पे जो है इसको अब मुझे नज़र नहीं आ रहा, ये आपके पास सारे ही रेफरेंस हैं जो आपने रिज फाइल जो है इसमें अपलोड की थी। तो आपने इसको रेलिवेंट और इररेलिवेंट को आपने सर्च बार में सर्च करके इसको सॉर्ट आउट करना है। तो आपने ये जो है यहाँ पे देखा होगा कि इसने जो है इसको अगर आप डिटेल में जाएं तो रेलिवेंट और इररेलिवेंट जो है उसके हिसाब से इसको आप इसने सॉर्ट आउट किया है। तो अगर आप जो है यहाँ पे A S review underscore relevant या फिर इररेलिवेंट लिखेंगे तो आपको जो है जो आपने सॉर्ट आउट किए होंगे रेलिवेंट और इररेलिवेंट की बेस पे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे जो है आप इसके नोट्स के एंड में भी देख सकते हैं हर आर्टिकल के कि आपको ये बताएगा इंफॉर्मेशन कि इसको आपने रेलिवेंट में सेलेक्ट किया है, इररेलिवेंट में और नॉट सीन में। तो ये जो है A S review not seen में आ रहा है। तो इसको जो है मैं यहाँ पे रेलिवेंट के हिसाब से सॉर्ट आउट कर लेता हूँ। तो मैं A S underscore relevant लिखूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आपके पास ये जो 31 आर्टिकल हैं ये रेलिवेंट आ गए। तो नोट्स के अंदर जब ये ये नोट्स के अंदर सर्च करेगा कि जो है ए एस रिव्यू रेलिवेंट वहाँ पे लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ। अगर आप इररेलिवेंट देखना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे सिर्फ I R लिखूँगा और उसके बाद जो है मेरे पास ये इररेलिवेंट आर्टिकल आ जाएंगे। तो आप जो है यहाँ पे इसके सबसेट ग्रुप बना के उसको जो है आ, देख सकते हैं, उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो ये इजी स्टेप हो जाएगा। तो हाँ जी, हो गया ना इजी आपने आर्टिकल्स को स्क्रीन करना एआई टूल यूज़ करते हुए। तो आप भी ये टूल यूज़ कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। Bye bye.